हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रदीप कुमार। आज का नया टॉपिक है LATHE mandrel. Mandrel का उपयोग कहाँ होता है, कैसे होता है, क्यों किया जाता है, इसके बारे में आज पूरा जानकारी हम लोग लेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। Lathe mandrel, as we all known, to perform a particular operation in any machine we need to use some attachment mandrels. कह रहा है कि हम लोग सभी जानते हैं कि अगर कोई भी पार्टिकुलर ऑपरेशन के लिए हमें कोई भी एक अटैचमेंट की ज़रूरत पड़ती है, जैसे कि एक मेंड्रेल एक अटैचमेंट है, ये एक होल्डिंग डिवाइस है। Mandrel are use for a hollow cylindrical job. कैसा ये होल्डिंग डिवाइस है? ये सिर्फ हॉलो सिलिंड्रिकल जॉब को, Hollow job को, खोखले खोखला जो जॉब होता है, वर्क पीस होता है हमारा, उसको ये होल्ड करता है। ठीक है, जैसे suppose you are going for a facing operation on a hollow cylindrical job, you generally hold the job with the help of chuck and the perform the operation. बोला है कि अगर मान लीजिए आपको कोई भी एक Hollow job, सिलिंड्रिकल जो Hollow job है उसको आप लोग को जनरली हम लोग को किसमें, लेद के जो चक होता है, चक्का होता है, उसमें हम लोग को पकड़ना रहता है, होल्ड करना पड़ता है। उसके बाद हम लोग ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। तो क्या होता है, so what would be its effect, तो उसका प्रभाव क्या पड़ेगा। When you applying the depth of cut to the job, जब हम लोग जॉब में डेप्थ ऑफ कट देंगे, due to that it may be a misaligning from the lathe centre, as result you see some error on the work piece. अगर हम लोग जैसे डेप्थ देंगे चक में, अगर हमारा Hollow job सेट किया हुआ है तो हम लोग जब डेप्थ जैसे ही देंगे तो हमारा जो जॉब है उसका सेंटर से मिस अलाइन हो जाएगा, लेथ सेंटर से मिस अलाइन हो जाएगा, जिससे हमारे वर्क पीस में इफेक्ट पड़ेगा, वो एरर हो जाएगा। ठीक है, पहले देख लेते हैं मेंड्रेल कैसे होता है। देख लीजिए, ये है Solid Mandrel, इसको हम लोग Plain Mandrel भी कहते हैं या Standard Mandrel भी कहते हैं। इस ये एक सॉलिड रॉड की टाइप की जैसा होता है। ये हाई कार्बन स्टील, ठीक है, high speed steel, high carbon steel के भी बने हुए रहते हैं और ये हार्ड ऑन टेम्पर किए होते हैं, ग्राइंड की ग्राइंड के द्वारा ग्राइंड भी किए जाते हैं और हार्ड ऑन टेम्पर भी होते हैं। ये यह है एक तरफ इसका जो होता है, ये इस साइड है, ये ये इस साइड लार्ज एंड है, लार्ज डायमीटर रहता है और इस साइड स्मॉल एंड रहता है। ऐसा क्यों होता है? इसमें हल्का सा टेपर किया गया रहता है, जो यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा, taper one is to two thousand ratio में दिया गया है। ये टेपर, ये बॉडी सिर्फ टेपरिंग टेपर किया हुआ रहता है। ठीक है, और ये फ्लैट मशीन है, यहाँ पे मशीनिंग किया हुआ रहता है, फ्लैट रहता है और इस साइड सेंटर होल दिया गया रहता है इधर, जो जॉब को ये सेंटर होल वहाँ पे रिसिस्ट किया जाता है Solid Mandrel में। इसको हम लोग कई नाम से जानते हैं, Solid Mandrel या Plain Mandrel या Standard Mandrel भी इसे हमें कह सकते हैं। नेक्स्ट जो है चलिए दिखाते हैं अब इसका कितने प्रकार के मैंड्रेल होते हैं। जो है अभी हम लोग दिखा दिया आपको Solid Mandrel, उसके बाद सेकंड है Stepped Mandrel, थर्ड है Expansion Mandrel, फोर्थ है Coller Mandrel, फिफ्थ है स्क्रू मैंड्रेल, सिक्स है Gang Mandrel, सेवन है Taper shank Mandrel, एट है ये आपका Cone mandrel. चलिए सबको बारी बारी से इसकी जो कौन से मैंड्रेल का क्या यूज़ है वो पढ़ लेते हैं। Solid Mandrel जो है पहला वाला, this is a very simple type of mandrel generally available in the machine shop. ये एक बहुत ही सिंपल टाइप का मैंड्रेल है जो साधारणतः वर्कशॉप में हम लोग को मशीन शॉप में मिल जाता है, रहता है। It looks like a solid cylindrical taper bar. यह एक देखने में कैसा होता है, सॉलिड सिलिंड्रिकल यानी गोल सरफेस इसका, और टेपर किया गया रहता है इसके बॉडी पे। Whose one side is larger diameter and other side is smaller diameter. एक साइड इसका थोड़ा लार्जर डायमीटर रहेगा और एक साइड स्मॉलर रहेगा, तभी जाके ये टेपर होगा। At the both the end of the mandrel, mandrel के दोनों साइड जो एंड में देयर इज ए स्लॉट, वहाँ पे स्लॉट रहता है। One for the leg dog, जो एक जो रहता है वहाँ पे किस लिए स्लॉट काटा रहता है, क्योंकि वो लेग, लेग जो लेग डॉग होता है उसके द्वारा हम उसे घुमाने के लिए, रोटेट करने के लिए वहाँ पे स्लॉट किया गया रहता है लेग डॉग लगाने के लिए। और जो दूसरा है, और जो दूसरा है and the other one is protected centre hole of the dead centre. और जो दूसरा होता है डेड सेंटर में प्रोटेक्ट करने के लिए वहाँ पे लगाया गया, दिया गया रहता है। ये आप लोग देख लिए दोनों सेंटर, ये सेंटर जो है ये होता है हमारा जो लेग डॉग से यहाँ पे स्लॉट काटे, काटा गया रहता है, और ये होता है डेड सेंटर में आपको वहाँ पे सेट करने के लिए। दोनों एंड आपको समझ में गए होंगे Plain Mandrel के बारे में या ठोस Solid Mandrel के बारे में। दूसरा जो है Stepped Mandrel, चलिए देख लेते हैं। Stepped mandrel, this type of mandrel can be used for several different diameter job. ये जो होता है डिफरेंट डायमीटर के जॉब यहाँ पे होल्ड किए जाते हैं। It is not just a hollow round bar, ये एक हॉलो राउंड बार नहीं है, पहले जो सॉलिड बार जैसे था वैसा ये नहीं है। Some of the different diameter step collar, इसमें कॉलर किया गया रहता है step wise step are fitted with it is so that a single mandrel can be use for a holding various diameter. जिसका जैसा डायमीटर रहेगा उस हिसाब से इसमें फिट किया गया रहेगा। देखिए यहाँ पे हर एक तरह का यहाँ पे कॉलर दिया गया है, स्टेप करके कॉलर बनाया गया है इधर। हर एक स्टेप में जि, जिस स्टेप का हमारा होगा, हमारा जो जो जॉब Hollow job होगा इसमें इसमें फिट किया गया जाएगा। ठीक है, ये होता है Stepped Mandrel का काम।
नेक्स्ट है third number expansion mandrel. It is use for job of different diameter of hole variation. The hollow job can be fitted on the sleeve on the job is tightly tightened by the expanding nature of the sleeve with the help of two slots, one split up portion after pushing the pin into the sleeve. बोल रहा है कि इसमें डिफरेंट टाइप का जॉब, यहाँ पे डिफरेंट डायमीटर के जॉब जो होते हैं Hollow job, उसको यहाँ पे होल्ड किया जा सकता है अलग अलग वेरिएशन डायमीटर के। The whole hollow job can be fitted on the sleeve. ये स्लीव इसमें एक चलिए पिक्चर में पहले दिखा देते हैं, पिक्चर में दिखा के आपको बताते हैं। ये जो यहाँ पे ये इस स्लीव का बात कर रहा है, यहाँ पे दो स्लीव लगा हुआ रहता है। ये देखिए स्लीव लगा हुआ है, दो ठो ये स्लीव लगा हुआ है ये मेंडल के ऊपर। इस स्लीव स्लीव जो होता है इसके अंदर एक पिन जैसा होता है, जो पोर्शन उसको जब पिन अप करते हैं तो ये एक्सपेंड होता है और इसका डायमीटर बढ़ता है और घटता है। ये हमारा किसके अनुकूल कर सकते हैं, ये हमारे जो Hollow job है, डिफरेंट टाइप के जॉब है, उसको फिट करने के लिए किया जाता है। After pushing the pin into the sleeve, after fitting the job over the expansion mandrel, we need to push a pin through a center the mandrel so the slot expanded and the fitted with the workpiece. ये देखिए ये स्लीव के अंदर ये ऐसा पाया जाता है, यहाँ पे स्लॉट किया गया होता है। स्लॉट ये यहाँ पे जो है देख लीजिए, ये स्लॉट वन, ये स्लॉट टू है और ये सॉलिड राउंड बार है। ये जो हमारे जो अंदर का देखिए, हम ये आपको साइड व्यू करके दिखा रहे हैं, मतलब टॉप व्यू ऊपर से। तो ये ऐसा पोर्शन रहता है, ये एक्सपेंडेड है ये, और यहाँ से स्प्लिट अप पोर्शन, यहाँ पे स्प्लिट अप, यहाँ पे जब पिन को हम लोग यहाँ पे करेंगे तो ये पोर्शन को एक्सपेंड करेगा। ये जो स्लीव है इधर ऐसे एक्सप्लेन होगा और ये इधर एक्सप्लेन होगा, जा तब तब जाके ये हमारा वर्क पीस में फिट हो जाएगा। यहाँ पे स्प्लिट अप पोर्शन दिया गया है, देख लीजिए, ये समझ में आ गया होगा। अगला है हमारा collar mandrel. Generally this type of mandrel is use for a job diameter of over ninety to hundred M M. ये हमेशा साधारणतः जो ये मेंड्रल है यूज़ किया जाता है जॉब डायमीटर कितना से कितना रहना चाहिए, नब्बे से एक सौ एम एम तक। In this type of mandrel there are two fixed collar, इसमें दो फिक्स्ड कॉलर दिया रहता है, अटैच रहता है इस मेंड्रल में। The two end of bar we use this type of mandrel to reduce the weight of the cost of the mandrel. ये जो ऐसे इसलिए किया जाता है ये कॉलर टाइप, क्योंकि बीच का जो मेंड्रल होता है, मेंड्रल में ज़्यादा वेट ना हो, कॉस्ट ना बढ़े, इसलिए इसको सॉलिड बार जो रहता है उसको वेटलेस किया जाता है। Weight of bar are very much, क्योंकि ज़्यादा वेट हो जाने के कारण ये ऐसे कॉलर कर दिया गया है। So instead of that we can use this type of mandrel, इसलिए हम लोग इसको इस टाइप का मेंड्रल यूज़ करते हैं। चलिए पिक्चर में देख लेते हैं कैसा।
यहाँ पे देख लीजिए, ये दो ठो कॉलर यहाँ पे बनाया हुआ है, ये कॉलर बनाया हुआ है। इसमें इसके बीच में जो जॉब होता है, ये जो जॉब इसके यहाँ पे फिट होने की, इसके समांतर, इसके समांतर यहाँ पे जॉब फिक्स हो, फिक्स होने के लिए ये कॉलर, तब जाके इसको हम लोग यहाँ पे फिक्स करते हैं इस दो कॉलर के बीच में। तब जाके कॉलर का प्रयोजन यह होता है कि जब जो वर्क पीस है, जॉब है, उसका फेस कॉलर के फेस के साथ फिट हो जाता है और हम लोग आसानी से यहाँ पे टर्निंग कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है screwed mandrel. As the name denotes the screwed, यहाँ पे नाम से आप लोग भी जान सकते हैं। इस पर भी इसके एक सिरे के पास कॉलर तथा बाकी भाग पर चूड़ियाँ कटी रहती है, यानी थ्रेड कटा हुआ रहता है। यहाँ पे आप पिक्चर में देख लीजिए, थ्रेड कटा हुआ रहता है। ये देखिए यहाँ पे थ्रेड कटा हुआ है, इस जगह पे थ्रेड कटा हुआ है। उसके बाद क्या होता है, जो थ्रेड के आखिर में एक कॉलर के पास अंडर कट लगा रहता है, जिसमें जॉब का फेस कॉलर के फेस के साथ मैच करता हुआ टाइट हो जाता है। इस प्रकार के जो मैंड्रेल होता है, जो इंटरनल थ्रेड वाले जॉबों को टर्निंग करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। इस बात का ध्यान रखना चाहिए, जॉब तथा मैंड्रेल का एक समान थ्रेड कटी होनी चाहिए, तभी जाके इसमें वो मैंड्रेल ये कोई भी जॉब में फिक्स हो सकता है। ये देखिए यहाँ पे जो एक वाशर दिया गया है, ये वाशर है। यहाँ पे जॉब को यहाँ पे थ्रेड के साथ, यहाँ पे थ्रेड के साथ फिक्स कर दिया जाता है। इस कॉलर के साथ जब फिक्स हो जाएगा तब यहाँ पे ये वाशर यहाँ पे लगता है, फिर जाके नट से इसको टाइट कर दिया जाता है, तब जाके इसको हम लोग कोई भी ऑपरेशन फिर कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है हमारा gang mandrel. This is some kind of step mandrel. The only difference is here number of equivalent hollow job can be machined at the time. It is used to produce a machining time and the generally used in mass production purpose. In this mandrel, a fixed collar is fitted on the one side and the solid bar mandrel, and then job are placed through another side, the another side, and then a nut is tightening the job is with the help of washer. Here is the diagram. Diagram में चलिए पहले आपको दिखाते हैं, डायग्राम से देख के बताते हैं। ये जो Gang Mandrel है, इस मैंड्रेल का बनावट भी Plain Mandrel की भांति ही होती है, लेकिन यहाँ पर टेपर नहीं होता है। इस, इस मैंड्रेल में टेपर नहीं होता है। इसका जो बॉडी है वो पैरेलल होता है। इसके एक सिरे पर कॉलर लगा होता है। देख लीजिए ये जो सिरा है यहाँ पे, ये हेड जो है इसके पास एक कॉलर लगा हुआ होता है, तथा दूसरे सिरे पर क्या होता है, थ्रेड कटी रहती है। देखिए यहाँ पे इस कॉलर के पास यहाँ पे थ्रेड कटी हुई है, इधर इधर थ्रेड कटी हुई है, देख सकते हैं आप लोग, इस पोर्शन में थ्रेड कटी हुई है।
थ्रेड कटी हुई होती है, पर इस सिरे पर नट और वाशर द्वारा कसा जाता है। यदि मेंडल अधिक लंबाई का हो तो हम लोग स्पेसिंग कॉलर भी लगा सकते हैं। इसका मेन पर्पस क्या होता है, इसका मेन पर्पस होता है कि आप इसको मास प्रोडक्शन में यूज़ कर सकते हैं। ये जो मेंडल रहता है, ये देखिए, रुकिए दिखा देते हैं आपको। ये जो है ये हमारा job particularly separate separate job लगाया हुआ है। यहाँ पे ये जॉब लगाए हुए हैं। इस सारे जॉब को Gang Mandrel में एक साथ हम लोग फिट करके यहाँ पे हम लोग फिर यहाँ से कॉलर लगा के फिर वाशर और नट के, ये जो नट है इस नट के द्वारा टाइट करके हम लोग एक साथ इसको टर्निंग या जो ऑपरेशन हम लोग करना चाहते हैं इस Gang Mandrel में कर सकते हैं। इसका मेन जो कारण है यहाँ पे इस मेंडल में टेपर नहीं होता है, ये पैरेलल होता है। और दूसरी बात है ये मेन जो होता है ये मास प्रोडक्शन के लिए यूज़ किया जाता है। मास प्रोडक्शन पर्पस के लिए हम लोग इसका Gang Mandrel का यूज़ करते हैं। ये बहुत सारे एग्जाम में, टेक्निकल एग्जाम में आ चुके हैं कि Gang Mandrel का यूज़ कहाँ पे किया जाता है, कहाँ पे किस लिए किया जाता है, तो मास प्रोडक्शन पर्पस के लिए। आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। Taper shank mandrel. Taper shank mandrel are not used between lathe center. They are fitted to the internal taper of the headstock spindle. The extending portion can be machined to suit the workpiece to be turned. Taper shank mandrel are generally used to a hold a small workpiece. ये जो taper shank mandrel है ये हम कहाँ यूज़ करते हैं इसको, डायरेक्ट हम जो हेड स्टॉक का जो स्पिंडल है उसमें इंटरनल इंटरनल जो टेपर होता है वहाँ पे हम लोग इसको फिक्स करके करते हैं। प्राय जो ये जॉब सेंटर के बीच में प्रयोग नहीं किए जा सकते हैं। ये जो मेंडल है ये जॉब सेंटर के बीच में नहीं प्रयोग, इसकी जो सैंक होती है स्टैंडर्ड टेपर में बनी होती है जिसे मशीन के हेड स्टॉक स्पिंडल में फिट करते हैं। और इसका जो मेन जो होता है ये छोटे छोटे स्मॉल जो जो कार्य होते हैं वर्क पीस के लिए होल्ड किया जाता है। इस यहाँ पे ये जो है इस पोर्शन को हम लोग जो लेथ सेंटर है, लेथ सेंटर के ये स्पिंडल में हम लोग को इसको फिट किया जाता है। और बाद बाकी यहाँ पे जो होता है इस पोर्शन में जॉब को हम लोग फिट करते हैं, स्मॉल जॉब, कोई भी स्मॉल वर्क पीस को हम लोग फिट करते हैं, फिर इसका हम लोग ऑपरेशन करते हैं, परफॉर्म करते हैं। ठीक है, टेपर सेंक का कार्य समझ में आ गया, ये कहाँ फिट होता है, तो ये हेड स्टॉक स्पिंडल में फिट होता है, इंटरनल। ठीक है, इंटरनल पोर्शन में। Cone mandrel, a cone mandrel is a solid mandrel. It has a portion taper turned with a steep taper and integral with the body. One end of the mandrel is threaded. A loose cone slides over the plane turned portion of the body of the mandrel. It has the same steep taper as that of the taper integral part. A job of large bore can be held between these two tapers and tightly secured by means of nut, washer and spacing collar. चलिए इसको देख लेते हैं पहले पिक्चर में। यहाँ ये है कोन मेंडल हमारा। कोन मेंडल क्या होता है, इसको हम लोग शंकु कहते हैं हिंदी में, शंकु मेंडल। इस मेंडल के एक सिरे में एंगल में टर्निंग किया जाता है, जो इसका जो ये, ये जो एक एंगल में यहाँ पे टर्निंग किया हुआ रहता है, ये देखिए एंगल में टर्निंग किया हुआ है, ठीक है। तथा दूसरे सिरे पर चूड़ियाँ कटी रहती है, यानी दूसरे सिरे पर इस जो ये जो हेड होती है इस साइड यहाँ पे थ्रेड कटी हुई रहती है। थ्रेड वाले भाग पर एक स्लाइडिंग कोन होता है। ये जो कोन है, ये वाला जो कोन होता है ये स्लाइडिंग एंगल होता है, जिसका टेपर हिस्सा शंकु आकार का बना हुआ होता है। इसका जो टेपर आकार क्या है, शंकु यानी कोन के एंगल में बना हुआ होता है। कोनों के मध्य जो एंगल होता है, एंगल के जो बीच में जॉब को कस कर प्रयोग करते हैं। यहाँ पे जो जॉब होता है, ये जॉब को यहाँ पे रख के इसको स्लाइडिंग जो एंगल है, ये शंकु टाइप का, ये जो कोन टाइप का, इसको लगा के यहाँ से फिर वाशर, ये वाशर देखिए यहाँ पे वाशर लगा हुआ है, ये देखिए यहाँ पे वाशर लगा हुआ है। इस वाशर के बाद यहाँ पे वाशर लगाने के बाद फिर नट के द्वारा यहाँ पे कस के इसको टाइट फिट कर दिया जाता है। इससे भी छोटे कारखंडों के लिए हम लोग स्पेसिंग कॉलर का प्रयोग कर सक-, सकते हैं, ठीक है। इसके जो क्वेश्चन आते हैं वो क्वेश्चन आप लोग समझ गए हैं, आशा करता हूँ जितने क्वेश्चन इसके रिलेटेड आएंगे आप लोग कर पाएंगे। अम, जो समझ में नहीं आएगा उसको कमेंट करके ज़रूर बताएं। और तब तक के लिए जय हिंद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।